अभी हाल ही में महाराष्ट्र विधानसभा ने मराठा आरक्षण बिल को मंजूरी दे दी है और इस बिल में मराठा समाज को शिक्षा और नौकरी में 10% आरक्षण देने का प्रावधान किया गया है। तो आज हम लोग मराठा आरक्षण के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं और देखेंगे कि आखिर मराठा आरक्षण विधेयक से संबंधित प्रमुख बिंदु क्या है इसमें और मराठा आरक्षण की पृष्ठभूमि क्या है, और आप देखेंगे मराठा आरक्षण विधेयक के पक्ष में क्या तर्क दिए जा रहे हैं और जो लोग इसका विरोध करते हैं वो क्या विपक्ष में क्या तर्क दिए जाते हैं, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। देखिए, अगर हम लोग विधेयक और कानून की बात करें तो राज्यों में जब आपका कोई प्रस्ताव विधानसभा या विधान परिषद में लाया जाता है तो उसे आप लोग विधेयक कहते हैं। जैसे ही विधानसभा और विधान परिषद से पारित होता है, राज्यपाल की सहमति मिलती है, वो कानून बन जाता है। एक बार आप लोग महाराष्ट्र को देख लीजिए। देखिए, हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे महाराष्ट्र आपको देखने को मिलेगा। मुंबई इसकी राजधानी है, 288 सीटें हैं विधानसभा में, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। 3,07,713 वर्ग किलोमीटर में आपका महाराष्ट्र फैला हुआ है और यहाँ के राज्यपाल रमेश बैस हैं, यहाँ के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं। महाराष्ट्र की सीमा गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और गोवा से लगती है। तो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए महाराष्ट्र राज्य आरक्षण विधेयक 2024 को महाराष्ट्र राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट के आधार पर तैयार किया गया है और इस रिपोर्ट द्वारा आरक्षण आरक्षण की आवश्यकता को उचित ठहराते हुए मराठा समुदाय को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के रूप में पहचाना गया है। यह विधेयक भारतीय संविधान के अनुच्छेद 342 ए तीन के तहत मराठा समुदाय को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग के रूप में निर्दिष्ट करता है और यह संविधान के अनुच्छेद पंद्रह चार, पंद्रह पांच और सोलह चार के तहत इस वर्ग के लिए आरक्षण प्रदान करता है। अनुच्छेद 342 ए तीन क्या कहता है? अनुच्छेद 342 ए तीन क्या कहता है? इसके अनुसार प्रत्येक राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की एक सूची तैयार कर उसे बनाए रख सकता है और ये सूचियां संबद्ध विषय की केंद्रीय सूची से भिन्न हो सकती हैं। अनुच्छेद पंद्रह चार क्या कहता है? अनुच्छेद पंद्रह चार राज्य को नागरिकों के किसी भी सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग अथवा अनुसूचित जाति पे या फिर अनुसूचित जनजाति की उन्नति के लिए विशेष प्रावधान करने का अधिकार देता है। अनुच्छेद पंद्रह पांच क्या कहता है? ये कहता है राज्य को अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थानों के अतिरिक्त पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश के दौरान सीटों के आरक्षण का प्रावधान करने में सक्षम बनाता है। अनुच्छेद सोलह चार क्या कहता है?
राज्यों को नागरिकों के किसी भी पिछड़े वर्ग के पक्ष में नियुक्तियों या फिर पदों के आरक्षण के लिए प्रावधान करने का अधिकार देता है और जिसका राज्य की राय में राज्य के तहत सेवाओं में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है। विधेयक यह सुनिश्चित करता है कि क्रीमी लेयर का सिद्धांत लागू हो और आरक्षण को उन मराठों तक सीमित कर दिया गया जो क्रीमी लेयर श्रेणी में नहीं है और जिससे समुदाय के भीतर परम हाशिए पर रहने वाले लोगों को निशाना बनाया जा सके। एक बात आप लोगों को याद रखना चाहिए, एक क्रीमी लेयर क्या होता है और क्रीमी लेयर का सिद्धांत क्या होता है। आप लोग दूध गर्म करते हैं ना, तो आपने देखा होगा कि दूध जब गर्म करते हैं तो ऊपर ऊपर क्रीम जम जाती है, उसे हटा दीजिए। यानी कि आप देखिए आरक्षण का लाभ जो ले चुके हैं, जो आप देखिए मजबूत हैं, ये ओबीसी में आप लोग देखते होंगे, ओबीसी वाले जब फॉर्म भरने जाते हैं, अगर वो लगा दें कि हम क्रीमी लेयर में आते हैं तो उनकी फीस बढ़ जाती है और उन्हें आरक्षण का लाभ नहीं मिल पाता है। तो याद रखिए उसी की, जो लोग आरक्षण का लाभ ले चुके हैं और जिनकी स्थिति सुधर चुकी है वो क्रीमी लेयर में आ जाते हैं। आयोग की रिपोर्ट में सर्वोच्च न्यायालय, ये आप देखते हैं कि इंदिरा साहनी निर्णय उन्नीस सौ बानवे द्वारा निर्धारित 50% सीमा से ऊपर मराठा समुदाय को आरक्षण को उचित ठहराते हुए असामान्य परिस्थितियों और असाधारण स्थितियों पर प्रकाश डाला गया है। और महाराष्ट्र में वर्तमान में आप देखिए बावन परसेंट आरक्षण है, जिसमें S C, S T, OBC और विमुक्त घुमंतु, अर्ध घुमंतु समुदाय अन्य जैसी विभिन्न श्रेणियां शामिल हैं। मराठों के लिए 10% आरक्षण के साथ राज्य में कुल आरक्षण अब बासठ परसेंट तक पहुंच गया है। अब मराठा आरक्षण की पृष्ठभूमि देख लीजिए, तो नारायण राणे समिति देख लीजिए। 2014 में नारायण राणे के नेतृत्व वाली समिति ने चुनाव से पहले मराठों के लिए 16% आरक्षण की सिफारिश की, जिसे बाद में बॉम्बे हाईकोर्ट ने चुनौती दी और रोक लगा दी। गायकवाड़ आयोग 2018 में महाराष्ट्र सरकार ने गायकवाड़ आयोग के निष्कर्षों के आधार पर सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग अधिनियम बनाया और जिसमें 16% आरक्षण दिया गया। और बॉम्बे हाईकोर्ट ने इसे घटाकर शिक्षा में 12 और नौकरियों में 13% कर दिया। और इसके बाद सर्वोच्च न्यायालय ने 50% कोटा सीमा से अधिक हो को उचित ठहराने के लिए अपर्याप्त अनुभवजन डेटा का हवाला देते हुए मई 2021 में कोटा को पूरी तरह से रद्द कर दिया। अभी आप देखते हैं इसे हो सकता है कि अदालत में चुनौती दी जाएगी किसी ना किसी के द्वारा। इंदिरा साहनी निर्णय उन्नीस सौ बानवे में सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट रूप से कहा है, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है। सुप्रीम कोर्ट एक संवैधानिक संस्था है, अनुच्छेद 124 को आप लोग पढ़िए। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई, 28 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। क्या कहा है कि 50% का नियम होगा, केवल कुछ असामान्य और असाधारण स्थितियों में दूर दराज के क्षेत्रों की आबादी को मुख्यधारा में लाने के लिए 50% नियम में छूट दी जा सकती है, वरना 50% आरक्षण से ज्यादा नहीं हो सकता है। महाराष्ट्र राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग ये मराठा आरक्षण मुद्दे का पुनर्मूल्यांकन करने के लिए न्यायमूर्ति सुनील बी शुक्रे सेवानिवृत्त के नेतृत्व में महाराष्ट्र राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना दिसंबर 2023 में की गई थी। और शुक्रे आयोग ने स्पष्ट रूप, स्पष्ट किया कि राज्य में मराठा, मराठों की आबादी 28 परसेंट है, जबकि उनमें से चौरासी परसेंट उन्नत नहीं है। उन्होंने कहा इतने बड़े पिछड़े समुदाय को ओबीसी वर्ग में नहीं जोड़ा जा सकता है। आयोग अत्यधिक गरीबी, कृषि आय में गिरावट और भूमि स्वामित्व विभाजन को मराठा समुदाय की दुर्दशा का कारण बताते हैं। इसके अतिरिक्त यह इस बात पर प्रकाश डालता है कि राज्य में आत्महत्या करने वाले चौरानवे परसेंट किसान समुदाय से आते हैं। नाइन्टी फोर चौरानवे। आयोग सार्वजनिक सेवाओं में अपर्याप्त प्रतिनिधित्व को समुदाय के पिछड़ेपन के लिए जिम्मेदार एक तरह से आप देखते हैं, पिछड़ेपन के लिए जिम्मेदार है। यह सरकारी नौकरियों और विकसित क्षेत्रों में मराठा प्रतिनिधित्व बढ़ाने के लिए अतिरिक्त आरक्षण की सिफारिश करता है। और मराठा मराठा आरक्षण विधेयक के पक्ष और विपक्ष में क्या तर्क दिए जाते हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और मैं आप लोगों से कहता भी हूँ कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो दोनों पहलुओं को आप लोगों को देखना चाहिए। पक्ष में क्या बातें कही जा रही हैं, विपक्ष में क्या बातें कही जा रही हैं। पक्ष में देखें तो सामाजिक आर्थिक पिछड़ापन, शुक्रे आयोग का तथ्यात्मक शोध मराठा समुदाय के समक्ष आने वाली सामाजिक आर्थिक बाधाओं पर प्रकाश डालता है, जो उसे गरीबी तथा हाशिए पर रहने से ऊपर उठाने के लिए आरक्षण की आवश्यकता का समर्थन करता है। मराठों के बीच किसान आत्महत्याओं का उच्च प्रतिशत उनके आर्थिक संकट की गंभीरता और समुदाय के उत्थान के लिए लक्षित हस्तक्षेप की तत्काल आवश्यकता को उजागर करता है। और प्रतिनिधित्व की बात करें तो मराठों को उनके पिछड़ेपन के कारण ऐतिहासिक रूप से मुख्य धारा के अवसरों से बाहर रखा गया है। सरकारी नौकरियों तथा शिक्षा में आरक्षण से विभिन्न क्षेत्रों में उनका प्रतिनिधित्व एवं भागीदारी में वृद्धि हो सकती है और जिससे समावेशी विकास में योगदान प्राप्त हो सकता है। और मराठा आरक्षण के विपक्ष में क्या तर्क दिए जाते हैं, इसमें देखिए कानूनी व्यवहारिकता, तो नए विधेयक की न्यायिक जांच का सामना करने की क्षमता के बारे में अनिश्चित अनिश्चितताएं बनी हुई हैं। विशेष रूप से 50 परसेंट सीमा से परे आरक्षण के विस्तार का समर्थन करने वाले अनुभवजन्य साक्ष्य की कमी के कारण मराठा आरक्षण को आमान करने के सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व निर्णय के प्रकाश में है। और ऐसा इसलिए क्योंकि मराठा आरक्षण के पूर्व प्रयासों को कानूनी चुनौतियों का सामना करना पड़ा और अंततः उच्च न्यायालयों में असफल भी रहे। कुनबी प्रमाण पत्र, तो ओबीसी आरक्षण के लिए पात्र ऋषि सुवारे कुनबी वंश वाले मराठों के विस्तारित संबंधी को कुनबी के रूप में मान्यता देने का प्रस्ताव करने वाला एक मसौदा अधिसूचना ने विवाद को जन्म दिया है। विपक्षी दलों ने नए आरक्षण की व्यवहारिकता और मौजूदा ओबीसी आरक्षण पर इसके संभावित प्रभाव के बारे में सवाल उठाए हैं।
मराठा समुदाय के भीतर असंतोष, तो मराठा समुदाय के भीतर कुछ कार्यकर्ताओं और नेताओं ने ओबीसी श्रेणी में शामिल किए जाने को प्राथमिकता देते हुए अलग आरक्षण पर असंतोष व्यक्त किया है। ये लोग चाहते थे कि ओबीसी वर्ग में शामिल कर लिया जाए इन्हें। व्यापक दृष्टिकोण की आवश्यकता, तो हालाँकि आरक्षण तत्कालिक चिंताओं का समाधान कर सकता है, लेकिन यह मराठों के पिछड़ेपन के मूल कारणों को प्रभावी ढंग से संबोधित नहीं कर सकता है। सतत विकास के लिए शिक्षा, कौशल विकास, बुनियादी ढांचे जैसे मुद्दों को संबोधित करने वाला एक समग्र दृष्टिकोण आवश्यक है। तो इस तरह से आप देखें, ये है पूरी कहानी मराठा आरक्षण विधेयक की और मराठा आरक्षण की। इसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा, ठीक है। और बड़ा न्यूट्रल होकर बोला करिए अगर कहीं आरक्षण के बारे में बोल रहे हैं, क्योंकि आरक्षण बड़ा विवादित मुद्दा है और इस पर बहस होती रहती है। तो आपको बीच का रास्ता अपनाना है, पॉजिटिव पॉइंट नेगेटिव पॉइंट देखना है और आगे कुछ बोलना है या आपको लिखना है, ये बात जान लीजिए, ठीक है। कोई आपका सवाल हो, सुझाव हो तो आप लोग जरूर बता सकते हैं।